Hello friends, welcome to Teachers Maker. मैं उजाला सिंह लेके आई हूँ आपके लिए ctet के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आज हम सीडीपी के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से विकास के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं है पूछा है। कभी भी नॉट क्वेश्चन में आए तो हमको बहुत ही ध्यान से आंसर करना होता है। इसमें पूछा है डेवलपमेंट के रिगार्डिंग कौन सा ऑप्शन सही नहीं है। विकास आनुवंशिकता और पर्यावरण की अंतः अंतःक्रिया का उत्पाद है। तो ये सबको पता है कि डेवलपमेंट क्या है, हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट का प्रोडक्ट है। ये तो डेवलपमेंट का प्रिंसिपल है। सेकंड, विकास का कुछ हद तक पूर्वानुमान लगाया जा सकता है। ये भी हमें पता है कि डेवलपमेंट इज प्रिडिक्टेबल। विकास का हम विकास को हम प्रिडिक्ट पूर्वानुमान लगा सकते हैं। तो ये भी डेवलपमेंट का प्रिंसिपल है। Rate of development is uniform and universal. विकास की दर एक समान और सार्वभौमिक होती है। विकास की दर एक समान नहीं होती है। जो भी रेट ऑफ डेवलपमेंट होता है वो अलग-अलग बच्चों में अलग-अलग तरह का होता है। जैसे कि कोई बच्चा जल्दी बोलना सीखता है, कोई देर से बोलना सीखता है, कोई बच्चा जल्दी चलना सीखता है, कोई देर से सीखता है। तो जो रेट ऑफ डेवलपमेंट होता है वो अलग-अलग according to students, according to child होता है। अलग-अलग बच्चों में अलग-अलग तरह का होता है। तो इसका best option option number C है। ऑप्शन नंबर डी भी हम देख लेते हैं। विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। डेवलपमेंट का प्रिंसिपल है कि डेवलपमेंट क्या होता है, जनरल से स्पेसिफिक की ओर होता है। तो ये भी डेवलपमेंट का एक प्रिंसिपल है। तो इसमें सही आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड। वाइगोत्स्की के अनुसार इनमें से कौन सा कारक संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? वाइगोत्स्की ने कॉग्निटिव डेवलपमेंट पे काम किया है और इनका मानना ये है कि कॉग्निशन से ही लैंग्वेज डेवलपमेंट होता है। पहले हमारे अंदर लैंग्वेज डेवलप होता है, उसके बाद आ, हमारे थॉट्स आते हैं। इनका कहना ये है कि पहले लैंग्वेज डेवलप होता है, उसके बाद हमारे अंदर क्या आते हैं, थॉट्स आते हैं। तो इन्होंने लैंग्वेज डेवलपमेंट पे बहुत ही ज़्यादा काम किया है। तो ये क्वेश्चन ctet में ज़्यादातर पूछता है कि वाइगोत्स्की किस पे ज़्यादा काम किए हैं। इसी क्वेश्चंस को बार बार रिपीट कर करके घुमा घुमा के पूछता है। तो वाइगोत्स्की के अनुसार इनमें से कौन सा कारक संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका कौन सा निभाता है? भाषा। भाषा हमारा संज्ञानात्मक विकास में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्ड।
इन प्रोग्रेसिव एजुकेशन, प्रगतिशील शिक्षा में सीखने का स्वरूप सामाजिक होता है। Learning has a social character. पाठ्य पुस्तकें सीखने का एकमात्र स्रोत होते हैं। कभी भी प्रोग्रेसिव एजुकेशन जब भी होता है, प्रगतिशील शिक्षा होती है, तो ये पाठ्य पुस्तक ही एकमात्र स्रोत नहीं हो सकते हैं। इसके अलावा हम अपने बुक्स के अलावा और भी चीज़ें यूज़ करते हैं, जैसे कि हम चार्ट का यूज़ करते हैं बच्चों को दिखाने के लिए, या फिर हम कार्ड्स का यूज़ करते हैं। तो सिर्फ पाठ्य पुस्तक यानी कि टेक्स्ट बुक ही एकमात्र स्रोत नहीं हो सकता है। तो ये आंसर तो हमारा गलत हो गया। बैठने की व्यवस्था पूरी तरह से तय होती है। Seating arrangement is totally fixed. नहीं, ऐसा नहीं होता है कि हम अपने क्लास में सीटिंग अरेंजमेंट फिक्स्ड कर दिए सब वहीं बैठेंगे। क्लास में रोटेशंस भी होते हैं, या फिर अगर किसी बच्चे को आइज़ में प्रॉब्लम है, आई साइट उसकी वीक है, तो हम उसको आगे बैठाते हैं। कोई बच्चा ज़्यादा शैतानी कर रहा है तो हम उसको आगे बैठाते हैं। तो हमारे सीटिंग अरेंजमेंट्स क्लास में फिक्स नहीं होते हैं। ये ऑप्शन भी गलत हो गया। पाठ्यचर्या मानकीकृत होती है। करिकुलम हमारा कभी भी स्टैंडर्डाइज नहीं होता है। करिकुलम हमारा कैसा होता है? फ्लेक्सिबल होता है। एक प्रोग्रेसिव एजुकेशन में हमारा करिकुलम फ्लेक्सिबल होता है। तो ये आंसर भी हमारा गलत हो गया। तो इसमें राइट आंसर कौन सा है? सीखने का स्वरूप सामाजिक होता है। ये हमारा राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए। हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, वाइगोत्स्की के संरचनावाद में किसकी भूमिका अहम है? देखिए, एक ही क्वेश्चन को दो पेपर है, मैंने दो पेपर, दो प्रीवियस ईयर पेपर से क्वेश्चंस पुटअप किए हैं, तो एक ही क्वेश्चन को बस लैंग्वेज चेंज करके दो बार दिया गया है। वाइगोत्स्की के संरचनावाद में किसकी भूमिका अहम है? तो मैंने अभी भी बताया कि वाइगोत्स्की किस पे ज़्यादा जोर देते हैं, लैंग्वेज पे ज़्यादा जोर देते हैं। वो क्या कॉग्निटिव, उनका कहना ये है कि हमारे कॉग्निशन से ही हमारी लैंग्वेज जुड़ी होती है। पहले हमें लैंग्वेज डेवलप होता है, उसके बाद हमारे अंदर थॉट्स आते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? Option number A, language. Question number five, हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम अक्षमता सुसंगत रूप से लिखने की क्षमता को सीधे प्रभावित करती है? इसमें क्या है, लिखने की क्षमता को प्रभावित करती है, मीन्स कि हमारी राइटिंग राइटिंग डिसेबिलिटी किस आ, ऐसा इसमें कौन सा है इसमें राइट, जिसको राइटिंग डिसेबिलिटी कहते हैं। डिसकैलकुलिया, इसमें क्या होता है, कैलकुलेशन डिसेबिलिटी होता है।
बच्चा अच्छे से कैलकुलेशन नहीं कर पाता है। डिसग्राफिया, ग्राफ मीन्स क्या होता है, लिखना, तो इसमें क्या होता है, राइटिंग डिसेबिलिटी होती है, बच्चा अच्छे से लिख नहीं पाता है। डिसलेक्सिया में हम कह सकते हैं कि आ, वाचन मीन्स कि बोलने में, पढ़ने में, समझने में डिसेबिलिटी होती है। डिस्प्रेजिया में मोटर स्किल्स जो हमारे होते हैं उसमें डिसेबिलिटी होती है, जैसे कि हमारे जो fine motor, gross motor, fine motors generally अच्छे से काम नहीं करते। जैसे कि इसका हम एग्जांपल ले सकते हैं, कोई बच्चा सूला ऐसा अपने अच्छे से नहीं बांध पाता है, टाई अच्छे से नहीं बांध पाता है, तो उसे कौन सी डिसेबिलिटी है, उसे हम डिस्प्रेक्सिया कहते हैं। तो इसका आंसर होगा राइटिंग डिसेबिलिटी, इसमें लिखने की क्षमता पूछा गया है, तो writing disability dysgraphia, answer number B is the best answer. Question number six, हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक अकादमिक प्रदर्शन में विद्यार्थियों की सफलता के लिए जिम्मेदार नहीं है? इसमें भी नहीं है। CTET में हमें बस ये ध्यान रखना होता है कि हमें क्वेश्चन को अच्छे से समझना होता है, क्वेश्चन आखिर कह क्या रहा है। इसमें ये पूछा गया है कि कोई भी बच्चा आ, सफल कब होगा, ये पूछा गया है। तो किसी भी बच्चे में जब क्यूरियोसिटी होगी तभी वो सफल हो सकता है। तो इसका आंसर होगा जिज्ञासा। कोई भी बच्चा जब बोर फील करेगा तो वो क्या होगा, अपने परफॉर्म अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाएगा और वो क्या होगा, असफल हो जाएगा। स्ट्रेस के सिचुएशन में भी बच्चा अच्छे से परफॉर्म नहीं कर सकता है और ना ही फियर के सिचुएशन में अच्छे से परफॉर्म कर सकता है। तो इसका आंसर होगा क्यूरियोसिटी। ओके, अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसमें भी हम क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ेंगे, सही नहीं है पूछा है। डेवलपमेंट से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं और ज़्यादातर क्वेश्चन प्रिंसिपल्स ऑफ डेवलपमेंट से ही आते हैं। बस ये है कि उसके लैंग्वेजेस बार बार चेंज कर दिए जाते हैं, क्वेश्चन को घुमा दिया जाता है या फिर क्वेश्चंस के ऑप्शंस को चेंज कर दिए जाते हैं। तो देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। विकास क्रमबद्ध व व्यवस्थित होता है, ये तो बिल्कुल सही है। विकास हमेशा कैसा होता है, सिक्वेंशियल होता है। विकास केवल अनुवांशिकता से प्रभावित होता है, केवल अनुवांशिकता। मैंने आगे भी बताया है कि विकास क्या होता है, डेवलपमेंट क्या होता है, हेरेडिटी और एनवायरनमेंट का प्रोडक्ट होता है। विकास दोनों से ही प्रभावित होता है, जितना प्रभावित वो हेरेडिटी से होता है, अनुवांशिकता से होता है, उतना ही प्रभावित वो एनवायरनमेंट से भी होता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। और भी आंसर्स हम देख लेते हैं। All spheres of development are inter related. जो भी डोमेन्स ऑफ डेवलपमेंट होते हैं, जैसे कि डोमेन्स ऑफ डेवलपमेंट जैसे कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट, physical development, social development और इमोशनल डेवलपमेंट। ये सारे इंटर रिलेटेड होते हैं आपस में। अगर एक भी अच्छे से नहीं हुआ तो दूसरा डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हो सकता है। ये चारों ही डेवलपमेंट आपस में इंटर रिलेटेड होते हैं। अगर एक डेवलपमेंट, जैसे कि अगर हमारा फिजिकल डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हुआ तो हमारा मेंटल डेवलपमेंट भी यानी कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट भी अच्छे से नहीं होगा। और अगर हमारा कॉग्निटिव डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हुआ, अगर हमारा मानसिक विकास अच्छे से नहीं हो पाया, तो हमारा इमोशनल डेवलपमेंट भी अच्छे से नहीं हो सकता, संवेगात्मक विकास भी अच्छे से नहीं हो सकता है। तो विकास के सभी क्षेत्र एक दूसरे पर निर्भर है, तो ये बिल्कुल सही है, विकास के सभी क्षेत्र एक दूसरे पर निर्भर है। इसमें हमें नॉट पूछा है कौन सा सही नहीं है। विकास की गति व्यक्तिगत होती है, अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग रेट ऑफ डेवलपमेंट होता है, ये बात भी बिल्कुल सही है। तो इसमें से कौन सा सही नहीं है? तो विकास केवल अनुवांशिकता से प्रभावित होता है, ये आंसर सही नहीं है, यानी कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। हमारा एट्थ क्वेश्चन है, डैश और डैश बच्चों के समाजीकरण के द्वितीयक कारण हो, कारक होते हैं। सोशलाइजेशन के दो आ, कारक होते हैं, एक प्राइमरी, मैंने अपने फर्स्ट क्लास में भी आपको बताया है ये, और सेकेंडरी। प्राइमरी में आते हैं फैमिली और रिलेटिव्स। इसके अलावा बाकी जो भी होते हैं, गवर्नमेंट हो गया, मीडिया हो गया, रिलीजियस रिलीजन हमारा हो गया, ये सारे किस चीज़ में आते हैं? सेकेंडरी में आते हैं। तो इसमें पूछा है सेकेंडरी एजेंसी पूछा है हमसे कि सेकेंडरी कौन सा है। तो इसमें देखिए ये फैमिली, फैमिली तो हमारा प्राइमरी हो गया, फैमिली क्या हो गया? प्राइमरी हो गया। इसमें भी पेरेंट्स, पेरेंट्स भी प्राइमरी हो गया, ये रहा फैमिली, ये भी प्राइमरी हो गया। तो हमसे पूछा है कि सेकेंडरी कौन सा है, सेकेंडरी एजेंट्स कौन से हैं इसमें, तो ऑप्शन नंबर सी इसमें सही होगा। एट्थ का स्कूल एंड रिलीजियस का क्या है? सेकेंडरी एजेंट्स हैं। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, एक प्रगतिशील कक्षा में अधिगम। एक प्रगतिशील कक्षा हम किसे कहते हैं? जहां टीचर और स्टूडेंट दोनों ही एक्टिव हो, चाइल्ड सेंटर्ड क्लास हो, तो उसे हम प्रगतिशील अधिगम कहते हैं। हम पहले ऑप्शंस देख लेते हैं कि किस टाइप्स के ऑप्शंस दिए हैं, उसके अकॉर्डिंग हम आंसर करेंगे। अंतःक्रिया व संवाद द्वारा होता है।
प्रगतिशील कक्षा कैसी होती है? उसमें अंतःक्रिया होता है, मीन्स कि इंटरेक्शंस होता है, संवाद होते हैं, बातचीत होता है टीचर्स और स्टूडेंट्स में। शिक्षकों में अधिगमकर्ता द्वारा एक तरफा प्रसारण के रूप में होता है। कभी भी लर्निंग वन वे नहीं हो सकता है, लर्निंग हमेशा टू वे होना चाहिए। मीन्स कि उसमें टीचर भी एक्टिव रहे और स्टूडेंट्स भी एक्टिव रहे। ऐसा नहीं है टीचर सिर्फ बोलता रहे और स्टूडेंट्स कुछ रिस्पॉन्स ही ना कर पाए, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। निष्क्रिय अभिग्रहण द्वारा होता है, कभी भी पैसिव रिसेप्शन नहीं होना चाहिए, हमेशा एक्टिव रिसेप्शन होना चाहिए, तो ये आंसर भी गलत हो गया। Is the responsibility of the learner only and the teacher do not have any role. ऐसा नहीं हो सकता कि क्लासरूम में टीचर का कोई रोल ही ना हो, तो वो प्रगतिशील अधिगम नहीं कहलाएगा, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। तो हमारा राइट आंसर क्या है? अंतःक्रिया व संवाद द्वारा होता है। मीन्स कि एक प्रोग्रेसिव क्लास में प्रोग्रेसिव एजुकेशन उसे कहते हैं जहाँ इंटरेक्शंस हो और कम्युनिकेशन हो स्टूडेंट्स और टीचर्स के बीच में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the context of language national education policy 2020 emphasize on, भाषा के संदर्भ में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किस पर बल देती है? कभी भी CTET में जाते हैं तो आ, आप लोगों को आ, ये एजुकेशन पॉलिसी हमें पढ़ के जानी चाहिए। तो 2020 में पूछा है कि भाषा के संदर्भ में किस पे बल देती है। तो भाषा कभी भी किसी भी आ, स्कूल का या फिर किसी भी संस्थान का भाषा कैसा होना चाहिए? बहुभाष्यता होनी चाहिए। ऐसा नहीं है सिर्फ एक ही लैंग्वेज में पढ़ाया जा रहा है। इंग्लिश इंपॉर्टेंट है और उतना ही इंपॉर्टेंट हिंदी भी है, लेकिन ऐसा नहीं है अगर कहीं हिंदी बोला जा रहा है तो सिर्फ हिंदी में ही हम पढ़ाए जा रहे हैं, या फिर सिर्फ इंग्लिश बोला जाए तो सिर्फ इंग्लिश में ही पढ़ाए जा रहे हैं। हमें दोनों ही भाषा को मीन्स की बहुभाषिता होनी चाहिए कक्षा में। तो इसका बेस्ट ऑप्शन क्या हो गया? बहुभाषिता। बहुभाषिता पर एनईपी 2020 ने बहुभाषिता पर ज़्यादा जोर दिया है। क्वेश्चन नंबर 11, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम अक्षमता गणितीय गणना करने की क्षमता से सीधे प्रभावित करती है? जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि डिस्कैलकुलिया क्या होता है? कैलकुलेशन। कैलकुलेशन में जो भी डिसेबिलिटी होती है उसे हम क्या कहते हैं? डिस्कैलकुलिया कहते हैं। डिसग्राफिया क्या होती है? राइटिंग डिसेबिलिटी होती है।
डिसलेक्सिया क्या होता है? रीडिंग डिसेबिलिटी होती है। और डिस्प्रेजिया क्या होता है? डिस्प्रेजिया मोटर डिसेबिलिटी होती है। मोटर, हमारे मोटर जो स्किल्स होते हैं, फाइन मोटर, ग्रॉस मोटर्स, वो अच्छे से काम नहीं कर पाते हैं। तो इसमें क्या पूछा है? Ability to perform mathematic calculations. अगर कोई बच्चा मैथमेटिक कैलकुलेशंस अच्छे से नहीं कर पा रहा है तो उसमें कौन सी डिसेबिलिटी है, तो उसे हम क्या कहते हैं? डिसकैलकुलिया कहते हैं। Option number A is the right answer. Okay, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, विद्यार्थी सीखने के लिए प्रेरित महसूस करते हैं जब कार्य होता है। कोई भी बच्चा मोटिवेटेड कम महसूस करता है। ऑप्शंस देखते हैं। मूर्त और अत्यधिक जटिल। कोई भी चीज़ अगर कॉम्प्लेक्स होगा, कोई भी चीज़ जब जटिल होगा तो विद्यार्थी मोटिवेट नहीं हो पाएगा, उस काम को अच्छे से नहीं कर पाएगा और फिर वो डीमोटिवेट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी है उसकी वास्तविक दुनिया से जुड़ा हुआ। ये बात बिल्कुल सही है, अगर कोई भी चीज़ हमारे रियल लाइफ से जुड़ा हुआ होता है तो हम उसको करने में, उसको जानने में ज़्यादा क्यूरियोसिटी दिखाते हैं और उसको हम अच्छे से करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। और भी ऑप्शंस देख लेते हैं। इररेलेवेंट, अगर कोई भी आ, हम टॉपिक पढ़ा रहे हैं और वो हमारे रियल लाइफ से जुड़ा हुआ नहीं है या फिर वो हमारे सिलेबस से एकदम दूर है, इररिलेवेंट है, तो उसमें भी बच्चा इंटरेस्ट नहीं दिखाता है। नॉट एट ऑल चैलेंजिंग, कोई भी चीज़ चैलेंजिंग होगी जब बच्चों के लिए तभी वो उसमें इंटरेस्ट दिखाएंगे और तब वो मोटिवेटेड भी फील करेंगे। तो इसका बेस्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, उनकी वास्तविक दुनिया से जुड़ा हुआ होना चाहिए, तभी बच्चा कैसा महसूस करता है, प्रेरित, मोटिवेटेड महसूस करता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थूल गत्यात्मक चालन कौशल का उदाहरण है, जबकि डैश में सूक्ष्म गत्यात्मक कौशल की आवश्यकता होती है। Dash is an example of use gross motor skill while dash requires use fine motor skill. इसमें ये बोला है कि दो ऑप्शंस दिए हुए हैं सारे में, इसमें से एक बताना है कि एक ग्रॉस मोटर स्किल है और एक फाइन मोटर स्किल है। तो ग्रॉस मोटर स्किल वो होता है जिसमें हमारा आर्म्स, लेग्स सब कुछ यूज हो, और फाइन मोटर स्किल वो होता है जिसमें हम कोई भी काम बारीकी सी कर बारीकी सी करते हैं। जैसे कि अगर हमें राइटिंग लिखना हो तो हम अपने फिंगर्स का यूज़ बहुत ही बारीकी से करते हैं ताकि अच्छे से हमारी राइटिंग हो सके। स्क्वीजिंग, स्क्वीजिंग करते हैं तो हमारी, हम अगर छींकते हैं तो हमारे और भी बॉडी पार्ट्स मूव करते हैं, तो ये तो गलत हो गया।
ये तो ग्रॉस मोटर स्किल हो जाएगा, लेकिन वॉकिंग फाइन मोटर स्किल नहीं है। ऐसे ही ये दोनों भी ग्रॉस मोटर स्किल है, इसमें एक ग्रॉस होना चाहिए, एक फाइन होना चाहिए। ये भी दोनों ग्रॉस मोटर स्किल है। अगर हमें आड़ी तिरछी रेखा खींचनी है तो उसके लिए हमें किसी भी चीज़ को, जैसे पेन को बहुत बारीकी से पकड़ने की जरूरत नहीं है, हमें कैसे भी ऐसे लाइन खींचना है तो हम कैसे ही पकड़ के खींच सकते हैं। तो इसमें हमारा फाइन मोटर स्किल कहीं यूज़ नहीं हो रहा है, ना ही क्लैपिंग के लिए फाइन मोटर स्किल हो रहा है। क्लैप करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा फाइन मोटर स्किल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, हम कैसे भी क्लैप कर सकते हैं। तो ड्रॉ लेकिन ड्राइंग करने के लिए फाइन मोटर स्किल्स का यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। हमारा फाइन मोटर स्किल ड्राइंग करने के लिए हमारे फिंगर्स कैसे मूव करते हैं ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इसमें रनिंग हो गया ग्रॉस मोटर स्किल और ये हो गया फाइन मोटर स्किल। तो इसका राइट ऑप्शन होगा option number A. Option number A इसका राइट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गिफ्ट के तौर पर कार मिलने पर एक पाँच साल की बच्ची बोली, यह मेरे लिए नहीं है, लड़कियां कारों से नहीं खेलती। यह वाक्य क्या दर्शाता है? ऐसा बहुत जगह देखा जाता है कि लड़कियों को गिफ्ट्स में डॉल्स ही दिए जाते हैं और लड़कों को गिफ्ट में क्या दिया जाता है, कार दिया जाता है। तो ये जेंडर स्टीरियोटाइप को दिखाता है कि रूढ़िबद्धता को दिखाता है कि बहुत पहले से ऐसी सोच चली आ रही है कि लड़के कार से खेलेंगे और लड़कियां डॉल से खेलेंगी। अगर हम एजुकेशन के फील्ड में ही देख लें तो पहले के ज़माने में ऐसा होता था लड़के इंजीनियर बनेंगे, लड़कियां डॉक्टर बनेंगी। तो ये रूढ़िबद्धता को दिखाता है। तो इसमें यही बोला गया है कि अगर कोई बच्ची कार मिलने पर उसको रिजेक्ट कर देती है, कहती है नहीं मुझे कार नहीं चाहिए, तो ये किस चीज़ को शो करता है? तो ये जेंडर स्टीरियोटाइप को शो करता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Gender stereotype. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, समावेशी शिक्षा के लिए क्या आवश्यक है? समावेशी शिक्षा क्या होता है? एजुकेशन फॉर ऑल। हम सबको अपने अंदर समावेशित कर ले। कोई भी अगर स्कूल है तो वो किसी भी स्टूडेंट को रिजेक्शन नहीं कर सकता कि इस बेसिस पे, किसी भी किसी भी बेसिस पे, चाहे वो फिजिकली चैलेंज्ड हो, चाहे वो मेंटली चैलेंज्ड हो, या फिर वो आ, उसकी इनकम कम है, मीन्स कि उसके पेरेंट्स की इनकम कम है, तो किसी भी बेसिस पे हम उसको रिजेक्ट नहीं कर सकते कि हम आपका आपके बच्चे का एडमिशन अपने स्कूल में नहीं लेंगे। हर एक बच्चा समान है और हर एक बच्चे को समान रूप से देखा जाता है। ये होता है इंक्लूसिव एजुकेशन। तो समावेशी शिक्षा में क्या आवश्यक है? विद्यार्थियों में क्षमता आधारित कठोर समूह।
हम कठोर समूह नहीं बना सकते हैं, किसी भी चीज़ में रिजिड नहीं होना चाहिए। समावेशी शिक्षा एक ये भी होता है कि आ, हर चीज़ मतलब हर चीज़ बच्चों के अकॉर्डिंग होना चाहिए। अगर स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर है तो वो भी बच्चों के अकॉर्डिंग होना चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, अकॉर्डिंग टू चाइल्ड हम उसे चेंज कर सकें, जिस चाइल्ड को जिस तरह जिस तरह की ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग हम चेंज कर सकें। व्यक्तिगत मतभेदों का ध्यान और सम्मान, इंक्लूसिव एजुकेशन में ये होता है कि हमें हर एक चाइल्ड के, हर एक बच्चे का व्यक्तिगत भिन्नता को ध्यान में रखते हुए, हर एक बच्चा अलग है एक दूसरे से, हर एक बच्चा दूसरे बच्चे से अलग होता है, तो इसलिए हम हमें उसकी व्यक्तिगत भिन्नता को ध्यान में रखते हुए उसके अकॉर्डिंग उसका सम्मान करना चाहिए और उसके अकॉर्डिंग हमें उसको इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करनी चाहिए। विशेष विद्यार्थियों के लिए केवल व्यावसायिक शिक्षा, ये भी गलत है। सिर्फ हम विशेष विद्यार्थियों के लिए कोई काम क्यों करेंगे, नहीं, सारे सम, सारे बच्चे एक समान हैं। Stereotyping of student with disability, हम रूढ़िवाद भी बना रूढ़िवादी भी नहीं बना सकते हैं बच्चों को, तो इसका बेस्ट ऑप्शन है option number B. Question number sixteen, जो विद्यार्थी वो विद्यार्थी जिन्हें दिव्यांगता है उस उनके सफल समावेशन के लिए क्या आवश्यक है? तो कोई भी बच्चा अगर दिव्यांग है तो उसके लिए स्कूल क्या कर सकता है? सुलभ अवसंरचना और इमारतें, मैंने अभी बताया इंक्लूसिव एजुकेशन में क्या होता है, हमें चाइल्ड के अकॉर्डिंग, बच्चे के अकॉर्डिंग अपनी इमारतें, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर ये सब डेवलप करने चाहिए। ये इसका राइट ऑप्शन है। विद्यार्थियों का अलगाव, ऐसा तो नहीं है कि जो दिव्यांग बच्चे हैं उनको अलगाव की भावना, अलगाव, उनमें अलगाव, सेग्रीगेशन ऑफ स्टूडेंट्स, उनसे अलगाववाद जैसा व्यवहार किया जाए, ऐसा नहीं हो सकता, ये गलत है। शिक्षकों का पक्षपातपूर्ण रवैया, ऐसा भी नहीं है कोई भी बच्चा दिव्यांग है तो हमें उससे पक्षपातपूर्ण बायसनेस करनी चाहिए, ये ऑप्शन भी गलत होगा। साथियों के बीच सहानुभूति और दया, ऐसा भी नहीं है कोई बच्चा दिव्यांग है तो हमें उसे दयापूर्वक या फिर उसको सहानुभूति देनी चाहिए, ये ऑप्शन भी गलत होगा। तो क्या होता है, जो भी बच्चा दिव्यांग है उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, सुलभ अवसंरचना और इमारतें मीन्स की उसके अकॉर्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करवानी चाहिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यार्थियों के अधिगम को सुसाध्य करने के लिए एक शिक्षिका को निम्नलिखित में से किस पर ध्यान देना चाहिए? In order to facilitate students learning a teacher should, अगर एक किसी भी बच्चे को हमें अच्छा लर्निंग प्रोवाइड करवाना है तो उसके लिए एक शिक्षिका को क्या करना चाहिए? Induce the fear of exam, परीक्षाओं के प्रति भय पैदा करना चाहिए। टीचर का काम ये तो बिल्कुल नहीं है कि बच्चों में भय पैदा करे।
तो ये ऑप्शन क्या होगा, गलत होगा। स्ट्रेस ऑन रॉट मेमोराइज, रट कर याद करने पर बल देना चाहिए, ये भी गलत ऑप्शन होगा। टीचर कभी भी रट के, रट कर याद करने पर बल नहीं दे सकते हैं। निष्क्रिय सुनने को बढ़ा देना चाहिए, पैसिव लिसनिंग नहीं, टीचर्स को हमेशा एंकरेज करना चाहिए बच्चों को कि वो एक्टिव लिसनिंग करें या फिर क्लास में एक्टिव रहे, तो ये ऑप्शन भी गलत होगा। Enable linkage with what the children already know, बच्चों के पूर्व ज्ञान से संबंध जोड़ना चाहिए, ये बात बिल्कुल सही है। बच्चे तभी एक्टिव रहेंगे अगर उनसे कुछ भी पढ़ाया जा रहा है तो उनको पूर्व ज्ञान पहले से वो जो जानते हैं उससे कनेक्ट करके हम पढ़ाएंगे तो बच्चे एक्टिव रहते हैं। तो एक टीचर को क्या करना चाहिए, बच्चों को पूर्व ज्ञान का संबंध जोड़ना चाहिए। ये ऑप्शन इसका सही है, ऑप्शन नंबर डी। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 18। निम्नलिखित में से कौन सा बाह्य अभिप्रेरणा का उदाहरण नहीं है? एक्सटर्नल मोटिवेशन कौन सा नहीं है पूछा है इसमें। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे उसके बाद आंसर करेंगे। दंड से बचने के लिए गृह कार्य करना, ये तो एक्सटर्नल मोटिवेशन ही हुआ कि हम अगर होमवर्क करके नहीं जाएंगे तो स्कूल में मार खाएंगे, तो ये एक्सटर्नल मोटिवेशन हुआ। इसमें पूछा है कौन सा नहीं है। ज्ञान प्राप्त करने के लिए वाद विवाद समूह में शामिल होना, ये बिल्कुल सही है। इसके लिए हमें कोई एक्सटर्नली मोटिवेट नहीं कर रहा है, हम खुद को, खुद की ज्ञान को बढ़ाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, डिबेट कंपटीशन ज्वाइन कर रहे हैं। और भी ऑप्शंस हम देख लेते हैं। प्रतियोगिता जीतने के लिए शतरंज खेलना, बस एक कंपटीशन uh, हमारे अंदर ये है कि हमें कंपटीशन जीतना है इसलिए हम शतरंज खेल रहे हैं, तो ये भी एक्सटर्नली मोटिवेटेड इंसान करेगा। Participation in dance to impress peers, अपने पीयर्स को मीन्स कि अपने साथ में जो पढ़ते हैं, जो साथी समाजी हमारे होते हैं, उनको इम्प्रेस करने के लिए हम डांस कंपटीशन पार्टिसिपेट कर रहे हैं ताकि हम जीत जाएंगे तो उनके सामने हम अच्छा बन सकते हैं, तो ये भी एक्सटर्नल मोटिवेशन हुआ। इसमें पूछा कौन सा एक्सटर्नल मोटिवेशन नहीं है, तो ज्ञान प्राप्त करने के लिए वाद विवाद समूह में शामिल होना, ये क्या है, एक्सटर्नल मोटिवेशन नहीं है। तो इसका राइट आंसर होगा option number B. Next question, विकास निम्नलिखित में से किस पर निर्भर है? डेवलपमेंट किस पर डिपेंड करता है, किस पर निर्भर है? अनुवांशिकता बनावट, बिल्कुल सही है। विकास किस पर निर्भर करता है? अनुवांशिकता पर भी निर्भर करता है। आगे भी हम देख लेते हैं। ओनली नहीं लिखा है यहाँ, ओनली अनुवान, सिर्फ अनुवांशिकता लिखा होता तो ये ऑप्शन गलत होता। भौतिक वातावरण, ये भी सही है। हमारा फिजिकल एनवायरनमेंट कैसा है इस पर भी हमारा विकास निर्भर करता है। सोशियो कल्चर फैक्टर, सामाजिक सांस्कृतिक कारक, जो भी हमारे कल्चर है, जो भी सोशल सोसाइटी है हमारी, वो भी हमारे डेवलपमेंट पे बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट करती है। तो ये भी सही है, इसका तीनों आंसर सही होगा, तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी। और नेक्स्ट क्वेश्चन।
Which of the following is an agency of primary socialization? फिर से इसमें पूछा है कि प्राइमरी सोशलाइजेशन, प्राइमरी सोशलाइजेशन इनमें से कौन सा है? तो मैंने पहले ही बताया प्राइमरी सोशलाइजेशन क्या होता है, फैमिली और हमारे जो रिलेटिव्स होते हैं वो प्राइमरी सोशलाइजेशन में आते हैं। तो प्राइमरी सोशलाइजेशन क्या हो जाएगा, हमारी फैमिली हो जाएगी। इसके अलावा books and magazines, media, religious institutions, ये सारे क्या हैं, सेकेंडरी हैं, सेकेंडरी सोशलाइजेशन। तो फैमिली क्या है, प्राइमरी सोशलाइजेशन के अंदर आती है, तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा, फैमिली। ओके, अब हम आगे के क्वेश्चंस नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you for watching.